अब गुद मॉर्णीं टो अफ्यों आप पहले डिसक्स करना चाहेंगे की लास्ट लेक्षर में ने क्या बात की थी लास्ट लेक्षर में हमने जो डिसक्स किया था वह वाईटीक एक्वेशन के ऊपर कि जो हमारी वाईटीक वेशन है उसके सॉलूशंस हमने अफेटराईजेसन मैथड़ की हैं रहें कुछ उसके ऑपर इंपोर्टैंट के बारे में डिसक्स किया था ठीक है आज हम क्याटीक इक्वेशन के एक नए मैथन के ओपर सलेंगे तो हमारा जो नया मैथट होगा को सोल करते हैं कोडिरी फॉर्मॉला है के मैथ में इसको श्री दराय को सब्सक्राइब बना जाता है और आप हम इसका प्रूफ तयार करेंगे पहले कि यह जो रूब है यह जो नियम है इसका फॉर्मॉला बनता है वह कहांなんだ है और कैसे से बनता है उस formula को हम तयाल करेंगे और इस formula में याई इस proof में मैं आपको यहाँ पर नए method याँ तीसरा method है वो भी सिखाऊँगा यहाँ पर completing square जो method होता है वो भी यहाँ पर quantity equation को solve करने तीन method बताई गए हैं पहला factorization method दूसरा completing square method और तीसरा होता quantity formula तो जो quantity formula होता है उसका जो पूरूफ होगा उसी के अंदर आपका कंप्लेटिंग स्केर मैथड भी चलेगा ठीक है तो मैं आज आपको यहां पे पूरुफ करोना चाहूंगा पूरुफ हो जो हमारा कौनिटिक फॉर्मला बनता है उसका पूरुफ क्या है कैसे वो तयार होता है हम क्यू एक्वएटिक फॉर्म में लैड कि हम यहां पे हैं कि यहां पर एक्वएशन और यहां पर है क्योंतों है वह जीडो नहीं होगी यह इन फॉर्टिक इसकार प्वेशन एप सबसे पहले सबसे पहला सबसे पहला सबसे आपको नोट करना यहां पर स्टैब आपका फरस्ट होगा स्टैप नमबर फ्रस्ट देखिए step number first मारे पास क्या बनता है यहाँ पर step number first यह कहता है कि जो आपके पास यह quantity equation है इस quantity equation के अंदा जो axis square का coefficient है उस coefficients को हमें constant जो भी है यहाँ पर उस constant को हमें हटाना है और उसकी जगह पर one constant हमें लेके आना है यादि कि unity बनानी हमें axis square का जो coefficient है वहाँ पर हमें unity बनानी होगी तो देखिए यहाँ पर axis square आपके पास यहाँ है और axis square का coefficient क्या है हमाले पास a है axis square का coefficient a है तो इस a को आपको आठाना पड़ेगा देखिए यहाँ पर यह जो आपके पास quadratic equation है इसका हम यहाँ पर प्रूफ त्यार कर रहे है क्वाणिटिक फोर्मले के लिए और प्रूफ त्यार करने के लिए हमें यहाँ completing square method को यूज करना होगा यादि कि जो इसका प्रूफ है ना वो किस तरह से त्यार करेंगा यूजी completing square method यानि कि जो इसका प्रूफ है वो इस फॉर्मले के इस method के जरीए होगा इसका प्रूफ तो जो एक्सस्क्राइब आए है हमें बनाना है तो हम यहाँ पर दिवाइज करेंगे एसे तो यहां कि कि दिवाई भाई दिवाई यह दिवाई थाइज तब दिवाई तो यहाँ पर गास एक्सक्राइब प्रिवाइद करते हैं तो एक्स स्केल कि पलास अभी अपराइस घ्राइड करते तो यह एक्स मुल्टिप्लाइब है एग एक्सिप्लाइब रहे रहे गा पालस सी अपों योजिए गौस तो जिलो और दिवाइड करेंगे तो जी दो एगाएं तो यहां पर x square same a से बांग कर गया इसे cancel b x upon a और c को इसे डिवाइद कर गया is equal to 0 ठीक है यह आपका step number first है इसके बाद step number second step number second यह होता है कि जो आपका x है x का coefficient देखिए x का जो coefficient है वो क्या है और उसका half करके scaling करिए step number second आपका यह होगा जो आपके पास x है x का coefficient क्या है positive b upon a है और उसका half करना है आपको तो positive b upon a है इसका half करें तो 1y2 से multiply कर दो यानि कि b upon 2a बनी किया ठीक है और इसका फिर सुकेर करो सुकेर करें तो b square upon 4a square बन जाए आपके पास और यह ट्रमा आपको add और subtract करनी होगी यहां पर यह आपका step number second है step आपका first or second 2 step important है इसके आगे आपको दिक्रत नहीं आएगी यह दो यहां पर तो अगले step में यहां पर करने चाहेंगे एक्स के एज़िटीज प्लस भी अपोन ए एक्स एज़िटीज अब आपको यहां पर add करना होगा और पहले हमें add करना है बाद में अमें शुटेट करना होगा तो पहले हमें एड़ करना क्या है दो बाद सुनिए एक्स का जो पॉफिशेंट होता है बी अपोन ए पोजिटीव का है दो पॉजिटीव लो नेगेटिव का दो नेगीटिव लो जो पॉफिशेंट है उसका हाफ कर दीजिए आफ करते हैं तो वन बाइट उसे मिल्टिप्लाइब करो और पिर तो आजाए ओ भी अपोन टूब इसका स्केर करेंगे स्केर करने के बाद बीच के रफॉन में पोर इसके रागिया तो अब आपको यहां पर भी इसकेर अपोन प्रहुर ूजिटीट करना है और इसी को सुटेट कर देना है बीच कर गोन फोर स्केर घिक है बादी आग कि इसके बाद इतना करने के बाद हमारे पास आके जो होगा वो हमें पहले तीन जो ट्रम्स है पहली जो तीन ट्रम्स है उन तीन ट्रमों में एक फॉर्मूलाइब पूस करो इसके बाद आपने डिसक्स करें कि यह तो मारेक पास तीन त्रम्स हैं इन पहली प्रीन इंसAG पहरीघ रिकटी ट्राव तो आढ़े नहें और लिए आपके पास पॉमला बंडैगा और वो आपको देखना है इस thirds ना्य सां आई ने शक्ता हूँ इस सकता हूं जाएगा ठीक है यहां पर यह बंगे बंजाएगा बीब आपन टू एका होल स्केर होगा आपके पास ठीक है और प्लास अब एक एक दान से यह आपके पास एक स्कूर्ट थामने इस वैसली का यह बीब आपन भी स्केर अपने फोरेश्यर है तो इसको मैंने कैसे लिग देख लिख दिया है आप भी स्केर तो भीका स्केर हो गया फोरेश्यर है इसको मैं लिख सकता हम टू एक एक स्केर तो यह लिए बीप आपन टू एस आरे जाए तो यह आपके पास आजाएगा और अब आप यहां पर द्यान से लेगें आपने एक एल्जबरिक वे फोमला बढ़ आपके पास एक सोगा और बी के जगहें पर वर होगा और पर यहां पर इंस दोनों महाल के बनेंगा स्केर तो ग्यान से देखिए अगमान एक का स्केर आपके पास यह आया हुआ है और जमांदre और दो एक के पास बन जाएगा देखी क्या अपर दो एक मतना वेक्ष हो गया विवल यह पर नहीं पर दो से नहीं चौना में पर पर दिया डूर से वारे अपर ताएंगों आपके पास क्या जाएगी देखिए इक इपल टू यह इसके आपने फॉर एसके यह आपका पोज़िए और दो यह इस बात को जान में रखना है यहां पर इस बात को जाल में रखना है यहां पर नमर थार्ड ठीक है अगर माईनस ओ तो यह माईनस भी का होट के बढ़े गा इन तीनों के सब्सक्राइब इन परण पहर एड़ करेंगे तो वहांपे आपका और इसके बारे में कैसे पता लगा क्योंकि यह इसको लिख सकता हूं यहां इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं आपके पास जो यहां है इसका बने गया एक्स जहां बी अकॉन में टूए और इस सारे का आपके पास होज करा गया एजी कॉलिटी के बाद अब यह है तो हम इसका ले लेते हैं यहां पर आपके आपके पास लेने के बात आए हैं आप यहां पर देखेर हैं हम इसकेर को आटाना चाहते हैं अगर स्केर को आटाएंगे तो फिर हमिंकिया अपने आप बने आप दौना तरफ लेकिंग स्केर रूट लेंगे दौना तरफ क्या लेंगे हमें स्केर रूट लेते हैं तो टेकिंगू आ लिए डूरर रओंप सेटींगे यहां पर लिता हूं में आगे साथ कहार पालत में विय आपन में दो आपने घौत ए Allis Осब है यहां पर नहीं के बाद मेश मारस को रिए सी अपोन में एसका अधैस का भी हम स्कुल्ट लेते हैं इस तरह से I आप देखे दोन-दोत्राप हमने स्किल्ट ले दिया है यहां पे इस स्केर से हैं और यह रूंट के पास कैंसल हो जाएगा अब देखें यहां पर जब आप इसका स्केर से रूट इस तरह से कैंसल करोगे तो यहां पर आप पास जो अंदर वारी जो ट्रम सै इसके दो केशिज बनते हैं यहां से आपके पास रिजल्ट क्या आएगा हम इसको लिख सकते हैं एक्स प्लस में बी अपॉन टूए एजी कोई टू प्लस माइनस और यहां पर आपके पास आजएगा स्केर रूट ओव बी स्केर माइनस पोरे सी डिवाइड भाई इसका स्केर उट करेंगे तो दो यह उजएगा चार पार उट लेंगे तो दो और एश के लगए तो एब जे क्वार्स करें पार गरिष्ट यहां पॉस्ट है ऊठ importing साएगा सब्सक्राइब और यहां पर उसके रूट ओफ ने को स्केर है आप 4A C है और डिवाइड वाई 2A हो जाएगा अब दोनों का हम ले लेते हैं यहां भी 2A यहां भी 2A तो दोनों लेते हैं तो हमारे पास लसे माजेडा 2A एडिशन कितना हो गया है 2A और यह आगया माइनस का B प्लस माइनस स्केर रूट ओफ B स्केर माइनस में 4AC यह आपके पास किसकी वैलू होगी X की वैलू होगी यानि कि इस इक्वाइडिटिक एक्वेशन में इस X वैलेवल का मान क्या हो जाएगा माइनस B प्लस माइनस स्केर रूट B स्केर माइनस 4AC अपोन 2A और इसी को हम किस नाम से जानते हैं यह जो आपके पास X की वैलू आई है यह जो X की वैलू है इसी को हम बोलते हैं That is a quadratic formula इसी को हम क्या नाम देते हैं इसी को हम नाम देते हैं Quadratic formula तो यह आपका एक मैथड हो जाता है एक फारूला बन जाता है X का मान निकालने का या solution of quadratic equation बोला जाता है या रूक्स भी कह सकते हैं यहाँ पर आपके पास दो वैलू आएगी एक positive और एक negative कौन-कौन से दो वैलू होगी देखे मैं लिखना चाहूंगा कौन-कौन से यहाँ पर दो वैलू बनती है एक वैलू तो आपके पास यहाँ पर बनेगी X की एक वैलू बनेगी यहाँ पर minus B plus square root of B square minus 4AC upon 2A यहाँ पर एक वैलू तो यह बनती है कि B square minus 4AC यहाँ रूट है और आगे positive और negative यह दो शाइन है इन दोनों में से पहले आपको plus कर लेना है और दूसरा minus का sign लेते हैं तो यह आपका minus का B square minus 4AC upon 2A बन जाएगा यह आपके पास दो वैलू हो जाएगी और यह जो दोनों वैलू है इनको हम alpha और beta के नाम से जानते हैं यादि कि quadratic equation के दो roots बोले जाते हैं और वो roots क्या बोल जाते हैं alpha और beta के नाम से जानते हैं तो यह हमारा proof है quadratic formula का की quadratic formula कैसे derive होता है बहुत सब्सक्राइब बता जाते हैं अरे उससे पहले उसका डेरिवेशन तो पता हो हमें कि quality formula बनता कैसे है क्योंकि आगे जो competition में बैठेंगे तो subjective questions में हमारे पास इस तरह कहीं आते हैं ठीक है कि नहीं तो सब्सक्राइब कुछे जाते हैं क्यों स्क्राइब कर लेता है फॉर्मले भी यांद कर लेता है लेकिन हमें डिरिवेशन जरूरी है आने चाहिए तो सबसे पहले स्क्राइब यह है कि एक्स्टेर की टाप ओफिशेंट बनांगी यह जैसे की आपके पास एक्स स्क्राइब जमागी एक्स ग्ंस. तो यहांद दूसरा श्क्राइब आता पूं यह बताया था कि दो और एक्सकाप आफिशेंट होता है भी अपने उसका अधातर के स्केर करो बिया पूने का अधातर ना है तो से मल्टिप्लाइब कर देंगे तो वी गुणा में वन अपन टू बी अपन ए गुणा में वन अपन टू यह बन जाएंगा और फिर इसका स्केर दीजी तो बी सुके तो यह आपको यहां पर पहनिक न कृद्स Tक ना अगस अगर पह Dual न क Richter करें ऑर इतां दोनगा के लिख लिए आपके पास एक प्रहियत है पिलस बीकिल हो सकता है सकता है यह किस पर डिपेंड करेंगा इस निसान पर आगर यह आपके पास प्लस का है तो यह प्लस भी का हुल स्केर अगर यह माइनस का हो तो यह माइनस भी का हुल स्केर बढ़ेगा और वह आप देख सकते हो यह और भी क्या होंगे यहां पर एका मतलब देखिए यह एक स्क थाओ एक्स का खोड़ स्केर इसकाव अब आपको एक्स बन जायेगा झाए ये भी पूर एक्स कुप शैय गेंज तो ये साना आपका क्या बन जायेगा तो एक स्केर बी क्वास के और दमा तौए भी हमारे पास बनेगा हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा और इसके लिए यहां जाएगा सब्सक्राइब हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा है तो आज के लिए इतना ही अगले लेक्षर में हम यहां पर इन दोनों मैथट्स के ऊपर क्यूस्टन सौल आउट करेंगे और नेच्चर ओफ क्वाइलिटिक फॉर्मला नेच्चर ओफ क्वाइलिटिक फॉर्मले के ऊपर भी डिसकस करना चाहेंगे थैंक्यू